Hello friends, welcome to Loveinter10 YouTube channel. Loveinter10 YouTube channel में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप लोग? दोस्तों वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लड़कियां सेक्स के लिए क्यों नहीं मानती हैं। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही डिफरेंट टॉपिक है। आज के इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि लड़कियां सेक्स के लिए क्यों कन्विंस नहीं होती हैं। हमारे बहुत कन्विंस करने के बावजूद भी वो कन्विंस नहीं होती हैं फिजिकल होने के लिए। तो हम ऐसे में क्या करें, क्या रीजंस होते हैं, क्या कारण हो सकते हैं जिनकी वजह से लड़कियां आपकी गर्लफ्रेंड, आपकी पार्टनर फिजिकल होने के लिए नहीं मानती हैं। तो यदि आप चाहते हैं कि आपके पार्टनर, आपकी गर्लफ्रेंड आपके साथ फिजिकल हो, वो आपकी ओर अट्रैक्ट हो, तो आज का ये वीडियो आपके लिए ही है। फटाफट इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए क्योंकि बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि लड़कियां फिजिकल होने के लिए क्यों नहीं मानती हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ये जानने के लिए रीजंस जानने होंगे, कुछ कारण जानने होंगे कि लड़कियां फिजिकल होने के लिए क्यों नहीं मानती हैं, वो सेक्स के लिए क्यों नहीं मानती हैं, क्यों अट्रैक्ट नहीं होती हैं, हमारे कन्विंस करने के बावजूद भी वो कन्विंस नहीं होती हैं। ऐसा क्या रीज़न हो सकता है, ऐसे क्या कारण हो सकते हैं? तो इसके बहुत सारे वैसे कारण हैं। मैंने यहाँ पर थ्री रीजंस बताए हैं जिनकी वजह से लड़कियाँ अधिकतर लड़कों की तरफ कन्विंस नहीं होती हैं फिजिकल होने के लिए। तो आप भी यदि चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड, आपके पार्टनर आपके साथ फिजिकल हो, तो आप ये रीजंस फाइंड आउट करके उनके ऊपर काम करके अपनी पार्टनर, अपनी गर्लफ्रेंड को कन्विंस कर सकते हैं। आप वो आपके साथ फिजिकल होगी, वो आपकी ओर आएगी, आपकी ओर अट्रैक्ट होगी, यदि आप इन रीजंस को ढूंढ लेते हैं और इन पर काम कर लेते हैं तो। तो आगे बढ़ते हैं और वो रीजंस जानते हैं क्या रीजंस हैं जिनकी वजह से लड़कियां फिजिकल नहीं होती, सेक्स करने के लिए मानती नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहला रीज़न है वो ये है कि अप्रिसिएट हेयर। अब बहुत सारे लड़कों को नहीं पता होता, वो ये नहीं जानते हैं कि लड़कियां क्या चाहती हैं, वो मेंटली क्या सोचती हैं। तो मैं आपको बोलता हूं कि आप अप्रिसिएट करो, मतलब कि यदि आप चाहते हैं कि लड़कियां आपसे पटे, आपकी ओर अट्रैक्ट हो, तो आपको उन्हें सराहना देना पड़ेगा। मतलब कि आप उन्हें सराहना दीजिए, कुछ आपके जो वर्ड्स हैं वो अच्छी अच्छी बातें बोलिए उनके सामने, मतलब कि उन्हें कुछ ऐसा दिखाइए कि आप उन्हें सराहना दे रहे हैं। अप्रिसिएट करना सीखिए। अब बहुत सारे लड़कों को ये करना आता ही नहीं है, इसलिए लड़कियाँ उनकी ओर अट्रैक्ट नहीं होती हैं और वो उनके साथ फिजिकल भी होना नहीं चाहती हैं। तो ये एक सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से वो लड़कियां उनके साथ फिजिकल होना नहीं चाहती हैं। तो मैं आपको बोलूँगा कि आप अप्रिसिएट करना स्टार्ट करो, लड़की आपकी ओर आएगी, आपकी ओर अट्रैक्ट होगी और आपके साथ फिजिकल भी होना चाहेगी। उन्हें आप सराहना देना स्टार्ट करें, चाहे कुछ भी आप उन्हें सपने दिखाएं या आप अपनी बातों से या कुछ भी ऐसे वर्ड से आप उन्हें इम्प्रेस कर सकते हैं, तो आप उन्हें सराहना दीजिए। तो ये पहला रीजन्स हो गया जो अधिकतर लड़के नहीं करते हैं। अब बात करते हैं सेकेंड रीजन्स के बारे में। दूसरा रीजन है वो ये है कि लैंग्वेज। जी हाँ दोस्तों, अब लैंग्वेज की वजह से भी बहुत सारे लड़के अपनी गर्लफ्रेंड को, अपनी पार्टनर को कन्विंस नहीं कर पाते हैं फिजिकल होने के लिए। आपने देखा होगा कि बहुत सारे लड़के ऐसे होते हैं जो लड़की के लिए फिट नहीं होते हैं, मतलब कि देखने में अच्छे नहीं लगते हैं, फिर भी उनके बावजूद भी वो लड़की उनके साथ फिजिकल होना चाहती है, उनसे अट्रैक्ट हो जाती है। तो ऐसा क्या होता है? तो देखिए, उनकी जो है लैंग्वेज है बहुत ही अलग होती है। उनकी लैंग्वेज की वजह से, बॉडी लैंग्वेज की वजह से वो लड़कियाँ उनकी ओर अट्रैक्ट हो जाती हैं और उनके साथ फिजिकल भी होना चाहती हैं। तो देखिए, जो लड़के चाहते हैं कि हम अपनी पार्टनर को, अपनी गर्लफ्रेंड को अपनी ओर अट्रैक्ट करें और वो लड़की हमारे साथ फिजिकल हो, तो आपको अपनी लैंग्वेज को एकदम से परफेक्ट करना होगा। आपका कम्युनिकेशन बहुत ही स्ट्रॉन्ग वाला होना चाहिए, आपकी बॉडी लैंग्वेज बहुत ही अट्रैक्टिव होनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लड़कों के साथ लड़कियां बहुत ही जल्दी अट्रैक्ट हो जाती हैं, ऐसे लड़कों के साथ लड़कियां फिजिकल भी होना चाहती हैं। आपने देखा होगा कि जो लड़के एकदम से खामोश चुपचाप रहते हैं, उनके साथ लड़कियाँ ज़्यादा बैठना पसंद नहीं करती हैं, मतलब कि उनसे अट्रैक्ट नहीं होती हैं, उनसे बोलना भी पसंद नहीं करती हैं। और जो लड़के कुछ ना कुछ हर समय समय पर कुछ ना कुछ लड़कियों के बारे में बोलते रहते हैं या लड़कियों से बातचीत करते रहते हैं, तो लड़कियां उनकी ओर जल्दी अट्रैक्ट हो जाती हैं और वो लड़की उनसे पट भी जाती हैं और उनसे फिजिकल भी होना चाहती हैं। जब भी उन लड़कियों का अटैच ऐसे लड़कों के साथ होता है जो बोलने में बहुत ही माहिर है, मतलब कि लैंग्वेज उनकी सही है, तो जब भी उनके साथ वो अटैच में आती हैं और उनका कन्वर्सेशन लंबा खिंचता जाता है और फिर वो धीरे धीरे उनसे इम्प्रेस हो जाती हैं और वो लड़के क्लोज आ जाते हैं और क्लोज आने के बाद बहुत ही जल्दी उनके साथ वो फिजिकल भी होना चाहती हैं, उनसे फिजिकल भी हो जाती हैं। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिए, यदि आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड, आपकी पार्टनर आपके साथ फिजिकल हो, तो आपको अपनी लैंग्वेज पर बहुत ध्यान देना होगा। तो ये दूसरा रीजन्स है जिसकी वजह से लड़के अपनी पार्टनर को कन्विंस नहीं कर पाते हैं। तो इस पॉइंट पर भी आप काम करना स्टार्ट करिए। तीसरा रीज़न है वो ये है कि मनी। जी हाँ दोस्तों, ये भी बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है। यदि आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड, आपकी पार्टनर आपकी ओर अट्रैक्ट हो, आपसे फिजिकल हो, तो ये सबसे ज़्यादा मैटर करता है कि आपके पास पैसा होना चाहिए। मनी सबसे ज़्यादा मैटर करती है किसी भी इंसान को या किसी भी लड़की को अपनी ओर अट्रैक्ट करने के लिए, अपनी ओर आकर्षित करने के लिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि सच्चे प्यार में पैसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, ये मैं नहीं यहाँ पर बोल रहा हूँ, लेकिन ये सबसे ज़्यादा मैटर करता है। यदि आपके पास पैसा होगा, पावर होगी, रुतबा होगा, तो कोई भी इंसान आपकी ओर अट्रैक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपके पास मनी होगी तो आप अपने स्टैंडर्ड को हाई कर पाएंगे और अपने ऊपर कुछ खर्च कर पाएंगे, अपना स्टैंडर्ड लेवल हाई कर पाएंगे। तो ऐसे लड़कों के साथ भी लड़कियां बहुत ही जल्दी अट्रैक्ट हो जाती हैं जिनके पास मनी होती है, मतलब कि पैसा होता है। ऐसे लड़कों की तरफ लड़कियां अट्रैक्ट होती हैं। देखिए, पैसा हर किसी की ज़रूरत है, ऐसा नहीं है कि लड़कियों को पैसा नहीं चाहिए, लड़कियों को भी चाहिए। तो ये ज़्यादा मैटर करता है। यदि किसी भी लड़के के पास पैसा है, वो देखने में ठीक ठाक लग रहा है, तो लड़कियाँ ऐसे लड़कों की ओर अट्रैक्ट होती हैं और जब भी ऐसे लड़कों से लड़कियाँ पटती हैं तो उनके साथ वो फिजिकल भी होना चाहती हैं। तो ये चीज़ आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। यदि आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड आपकी ओर अट्रैक्ट हो, आपसे फिजिकल हो, तो अपने स्टैंडर्ड को लो ना होने दें, मतलब कि आप अपने स्टैंडर्ड को लो नहीं होने देना है।
आ, अपना स्टैंडर्ड सही रखें, मतलब कि देखने में ठीक ठाक रहें। आ, भले ही आपके पास पैसा ना हो, लेकिन आप ये शो अप ना करें कि आप बहुत ही गरीब हैं, बहुत ही पुअर हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल भी शो अप ना करें। तो मनी बहुत ही ज़्यादा मैटर करती है। यदि आप चाहते हैं कि आपकी गर्लफ्रेंड आपके साथ अट्रैक्ट हो, मतलब कि आपके साथ फिजिकल हो, तो ये आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये तीन जो मेजर पॉइंट मैंने जो आपको बताए हैं, ये तीन मेजर रीजन हैं जो अधिकतर लड़कों के पास नहीं हो पाते हैं, मतलब कि अधिकतर लड़के नहीं करते हैं। तो ऐसे लड़कों के साथ लड़कियां फिजिकल होना नहीं चाहती हैं, मतलब कि ऐसे लड़कों के साथ लड़कियां सेक्स करना नहीं चाहती हैं। अब बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन रहता है कि लड़की हमसे प्यार करती है, हमारी पार्टनर हमसे प्यार करती है, हमारे साथ बैठती है, हम उसको टच भी करते हैं, लेकिन वो कन्विंस नहीं होती है सेक्स के लिए। तो इन तीन मेजर रीजन्स पर आप काम करना स्टार्ट करिए, वो कन्विंस हंड्रेड परसेंट होगी, आपके साथ फिजिकल होना चाहेगी। तो ये तीन पॉइंट हैं, इन पर आप काम करना स्टार्ट करिए, आपकी पार्टनर आपकी ओर जरूर अट्रैक्ट होगी। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और एंड में अभी तक आपने हमारे वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को भी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन करके ऑन कर लीजिएगा ताकि इस तरह की आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। यदि आपकी कोई भी कमेंट वगैरह है love life को लेकर प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और यदि एंड में अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपने हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कर सकते हैं। और यदि आप मुझसे डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो कॉल फॉर मी एप्लीकेशन के द्वारा मुझसे बात कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching, धन्यवाद।